हेलो दोस्तों स्वागत है आप सबका आज हम राइस बनाएंगे राइस बनाने के लिए हम कड़ाई में एक चमच ओल लेंगे गैस ओन कर देंगे गैस को पर ऊपर कड़ाई रख देंगे और यहां आठ दस पत्ते कड़ी पत्ते के डालेंगे और आदा चमच जीरा डालेंगे आदा चम्बच हम यहां राई डालेंगे और अब हम कटी हुई प्याई डाल देंगे इसमें दो कटी हुई हरी मिची डाल दी है हमने अब इने हम फ्राय करेंगे अब हम इसमें एक कटा हुआ टमाटर डाल देंगे इसे भी हम अच्छे से फ्राय कर लेंगे टमाटर को भी तो मारा टमाटर फ्राय हो चुका है अब इसमें हम थोड़ी से हल्दी डालेंगे आदा चमच धनिया पाउडर डाला है हमने और चाट मसाला डाला है आदा चमच इनने भी मिला लेंगे अच्छे से आदा चमच हैं हम नमक डालेंगे क्योंकि नमक हमने चाबल को उबालते टाइम चाबल में डाल दिया था तो जो हमारे उबले हुए चाबल रखे हैं वो डाल देंगे हम इसमें अब चाबल को हम अच्छे से मिलाते हुए फ्राइ करेंगे तो हमारे जो चाबल हैं वो बनकर तयार हैं तो आपको हमारी आज की वीडियो कैसी लगी ये हमें जरूर बताईएगा कमेंट करके और अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो हमारे चैनल को लाइक कीजिएगा और सब्सक्राइब नहीं किया हो हमारे चैनल को तो सब्सक्राइब भी करिए और शेयर भी कीजिएगा तो आप भी बना कर देखिएगा ऐसी रेसिपी और हमें बताइएगा कि आपको हमारी रेसिपी कैसी लगे